तो जैसा कि आपको पता है कि यह जो ट्रेक है योके वाल यानि गल करे तू सलैंग चे रील से पगरा पर बहुत ज़्यदा वाइरल चल रहा है आपने जरूर सुनाई होगा तो आज इस टरीक की स्टर्टिंग से लेकर रूइल इर तक की पूरी इंफर्मेशन और नौलेज दे दूँ आए और इसी स्टर्टिंग टो रिज्जंग वाली सिरीज के रीसेंट वीडियो यह सिद्धु एक्ष ट्रेक और टाली वाले खेतो वाले ट्रेक की है सो तुम इन्हें भी चेक कर लेना बाद में लिंक डिस्क्रिप्शन में है दोनों की ही इनमें भी काफी नॉलेज मिले गिया तू बिनावक्त को हो है आपको बताऊं तो इस ट्रेक की ख़बर सबसे पहले 13th में के दिन मिली थी तब स्टेफ ने बताय था कि उनकी अपकमिंग एलबम में सिद्धू का भी फीचर है सिद्धू भाई के भी साथ कॉलाइबरेशन ट्रेक है उनका लेकिन आपको बता दू कि आप यहाँ पर थोड़े से गलत हो इस ट्रेक की अनॉंसमेंट इससे भी थोड़े पहली हो चुकी थी वो अभी बताता हूं लेकिन उससे पहले इस ट्रेक की दो-तिन लाइन सुन लो तागी माहौल बन जाए पूरा सिद्धू भाई की आवाज में हंजी तो मार्च 14 को स्टैफ ने एक पोस्ट शेयर की थी जिसकी की लाफ्ट स्लाइड में यही स्टेम ट्रेक था और इसी पोस्ट के कैप्शन में उन्हों लिखा था तो यही इस गाने का टाइटल होगा इस बात का प्रूफ अभी आगे दिखाता हूँ पहले इसका मतलब जान लो तो डिलेमा का मतलब होता है थोड़ी सी कश्मकस वाली सिच्वेशन जब कुछ समझ में ना रहा हो तो अभी दो-तिन दिन पहले ही स्टोई शेयर करके बताया था स्टैफ ने कि यह गाना डिलेमा टाइटल के साथ आएगा उन्होंने लिखा डिलेमा हैस गॉन वाइरल फीचरिंग ता लेजेंड सिद्दू तो यहां से यह टाइटल कनफर्म हो जाता है लेकिन जैसा कि तुमने अभी देखा स्टैफ ने लिखा I Can't Wait To Release तो यह ट्रेक कब तक रिलीज हो जाएगा ओफिशली चलो यह भी बताई देता हूं तो यह ट्रेक स्टैफ की अलबम में आएगा जिसका टाइटल है Island 54 उन्होंने स्टोरी शेयर करके बताया था और एक दिन जब वो लाइव आई थी तब भी उन्होंने यह बात कही थी कि सिद्दू भाई का एक ट्रेक उनकी अलबम में भी है उस लाइव की वो क्लिप मैंने वीडियो के लाष्ट में एड कर दिया तो उसे भी देख ले ना उससे पहले बस एक दो बाते और जान लो कि इस गानी की सिर्फ एक पेज की एक सिंगल ओडियो पे अल्मुस्ट फाइव के से भी ज़दा रील्स है तो आवरॉल तो पता नहीं कितनी रील्स बन चुकी होंगी प्लस टिक टॉक पे भी बहुत ज़दा वाइरल चल रहा है एक ट्रैक तो तुम खोदी अंदाजा लगा लो स्टैफ ने क्यों लिखा था कि ये ट्रैक वाइरल चल रहा है बाकि आव श्टैफ ने बोलाया तो फिर तो उनकी अलबम जल्दी ही रिलीज हो जानी चाहिए बाकि तुम अब उस लाइव की क्लिप देख लो और अकर इतना लाश्ट तक देख रहे हो तो कॉमेट में सिदू डिलेमा ज़रूर लिख देना ताकि मुझे पता लग जाए तुमने लाश्ट तो देखा था तो ठीक है वो तुम क्लिप देख लो सो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में अपना ख्याल रखना